हलो दोस्तों आज हम इस वीडियो में circuit breaker के regarding बात करेंगे कि circuit breaker क्या होता है या कितने तरह के होते हैं या कितने प्रकार का होता है तरह से पहले हम जान लेते हैं circuit breaker होता क्या है यह एक ऐसा device है जो आटो या मैनोल कंडिशन में line को break या close कर दे हैं उसे circuit breaker कहते हैं यह voltage के अधार पर यह circuit breaker कितने प्रकार का होता है देखते हैं एक आडेंग टू बोल्टेज बोल्टेज के अधार पर circuit breaker जो होता है तीन प्रकार का होता है थी टाइप्स लो बोल्टेज second medium voltage तीसरा high voltage बेरेकर जो होता है बोल्टेज के अधार पर लो बोल्टेज मीडियम बोल्टेज हाई बोल्टेज के अधार पर लो बोल्टेज के अधार जीरो से एक हजार बोल्ट तक जो होता है उसका ब्रेकर अलग आता है और एक हजार बोल्ट से उपर जो 72 हजार बोल्ट या बोलें तो 72 केवी तक जो होता है उसका ब्रेकर अलग आता है 72 kv के ऊपर जो होता है वो breaker अलग होता है कि तीन प्रकार कर बोल्ट ब्रेकर आता है अब 0 से 1000 बोल्ट तक जो ब्रेकर होता है इसमें आपका आता है mcb mccb rcv rccv elcv इसमें सब में देखना है cvcb करके लगा हुआ सर्किट ब्रकार जो mcb है इसमें रेटिंग दिया रहता है 100 और mcb rcv elcv जो इन सब में होता है इसमें 1000 एंपयर का दिया हुआ है लेकिन इसमें हम सेट कर सकते हैं 800 एंपयर पर भी सेट कर सकते हैं 700 एंपयर पर भी सेट कर सकते हैं लेकिन mcb में सेट नहीं कर सकते सकते हैं mcb एंपयर का ही आता है इसका वर्क हम आगे नेस्ट वीडियों बताएंगे अभी हम बताने कितने प्रगार का होता है medium voltage के अधार पर जो होता है इसमें आता है bcv acv यह आता है यह सब 6 अब acv यहां भी आता है यह सरक्युट बेकर acv जो होता तीन ओम होता है लेकिन इसका size बोल्टेज के दार पर change हो जाता है bcv जो होता बैकूम सर्कुट बेकर और bcv 72 के वी के ऊपर भी आता है bcv a.cv जो bcv है बैकूम सर्कुट बेकर यह सब सीक किले कर होता है सब मेद सबसेत है और इंस सबका कारिए मिन आरगी बताएंगे कि यह यह किया जाता है हम आगे ने इस वीडियों बताएंगे बाइकुम सार्कित बेकर क्या होता है यह सार्कित बेकर क्या होता है और यह सबसे सार्कित बेकर क्या होता है इन सब का वर्क और क्यों यह सार्कित बेकर यूज किया जाता है इनका यूज करने के क्या रिजिन है इस हम आगे ने इस बीडियों बताएंगे, धन्यवाद.